SUVIGYA अकेडमी में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आप हैं सुनील जैन के साथ। आज हम एक नए विषय के साथ आगे बढ़ेंगे। मित्रों, आज हम हिन्दी शिक्षण से संबंधित प्रश्नों को हल करेंगे। क्रमशः इस pdf में कुछ प्रश्न रहेंगे, इसके बाद अगली जो pdf रहेगी उसमें क्रमशः जितने भी प्रश्न मेरे पास हैं mcq वो सीधे आपको लाने की कोशिश करूंगा। आप लोग डिस्क्रिप्शन से pdf डाउनलोड कर सकते हैं और वो प्रश्न लगा सकते हैं। आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे कि जो भी और आगे वीडियो डालूँ वो सीधे आपके पास पहुँच जाए। मित्रों, लगभग आप लोग भी इसी प्रकार से और mcq लगाएं पर डे। यदि आप हिन्दी शिक्षण की तैयारी कर रहे हैं, हिंदी भाषा से आपने पेपर, अ, जो कि फॉर्म डाला है, तो लगभग 100-200 क्वेश्चन तो आप लगाएं ही। और मिलते भी हैं मार्केट में, कई ऐसी बुक्स अवेलेबल हैं जिसमें कई बहुविकल्पात्मक प्रश्न वाली बुक भी आ रही हैं और टेक्स्ट जो कि वो आते हैं ना, अ, मॉडल पेपर आते हैं, उनमें भी कई मिल रहे हैं। तो आप लोगों को लेकिन हाँ ढूंढना पड़ेंगी बुक्स भी, क्योंकि कई जगह अवेलेबल नहीं होती है, तो फ्लिपकार्ट अमेजोन पर भी मिलती हैं, उनसे भी आप देख सकते हैं। चलिए यहाँ क्रमशः, अ, स्टार्ट करते हैं। निम्न प्राथमिक स्तर पर पढ़ाई जाने वाली भाषा होगी। निम्न प्राथमिक स्तर की यहाँ चर्चा हो रही है, तो वहाँ पढ़ाई जाने वाली भाषा क्या होगी जहाँ बच्चा कम सीखता है, मतलब सीखना स्टार्ट करता है, उसे बाहरी दुनिया से कोई मतलब नहीं होता है, तो वो है निम्न प्राथमिक स्तर। तो यहाँ कौन सी भाषा पढ़ाई जानी चाहिए? तो यहाँ मातृभाषा पढ़ाई जाती है। सही आंसर है इसका मातृभाषा। आगे देखें, उच्च प्राथमिक स्तर पर पढ़ाई जाने वाली भाषा क्या होगी? अब यहाँ चर्चा देखना है आपको किसकी है, उच्च प्राथमिक स्तर की। तो उच्च प्राथमिक स्तर पर कौन सी भाषा होगी? क्वेश्चन देखें ध्यान से, उच्च प्राथमिक स्तर की चर्चा है तो मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा, संघीय या सहसंघीय भाषा, विदेशी भाषा या डी जो दिया है उपयुक्त ए और बी। तो इसका जो सही आंसर है ए और बी, इसका आंसर जो है सही है, क्योंकि मातृभाषा और क्षेत्रीय भाषा भी वहाँ पढ़ा सकते हैं और संघीय या सहसंघीय भाषा भी पढ़ा सकते हैं, क्योंकि उच्च प्राथमिक स्तर है तो बच्चा सीखता है, वहाँ पर समझने लगता है। आगे प्रश्न देखें, समाज की संस्कृति का ज्ञान कराने वाली भाषा कहलाती है। समाज की संस्कृति का ज्ञान कराने वाली भाषा जो है वह कौन सी भाषा कहलाती है? तो संस्कृति का ज्ञान कराती है मातृभाषा, प्रादेशिक भाषा, राष्ट्रभाषा या संस्कृत भाषा। तो इसका सीधा सीधा आंसर जो है सही संस्कृत भाषा है, जो कि समाज की संस्कृति का ज्ञान कराती है। समाज की संस्कृति का ज्ञान कौन सी भाषा कराती है? तो संस्कृत भाषा कराती है। क्रमशः आगे बढ़ते चलें, राष्ट्रभाषा किसकी प्रतीक है? राष्ट्रभाषा किसकी प्रतीक है? तो राष्ट्रभाषा जो है राष्ट्रीय एकता के प्रतीक है। मैं यहाँ चारों ऑप्शन बोल नहीं रहा हूँ, डायरेक्ट आंसर बोलता चलूँगा जिससे और ज़्यादा से ज़्यादा mcq अपन हल कर सकें।
चलो देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय भाषा क्या कार्य करती है? अंतर्राष्ट्रीय भाषा क्या कार्य करती है? विभिन्न राष्ट्रों का एकीकरण, विभिन्न देशों को मिलाना, या दो और ऑप्शन है। तो इस प्रकार से जो इसका सही आंसर है, अंतर्राष्ट्रीय भाषा विभिन्न राष्ट्रों को का एकीकरण करती है, विभिन्न राष्ट्र। अगला प्रश्न देखें, मानक भाषा के लिए अनिवार्य शर्त है। मानक भाषा के लिए अनिवार्य शर्त क्या है? देखें, जो कि चार ऑप्शन दिए हुए हैं। व्याकरण सम्मत हो, वृहद समाज द्वारा प्रयोग करना, वृहद समाज प्रयोग करता हो, बहुत सारे लोग प्रयोग करते हो, शिक्षक शिक्षित वर्ग की प्रिय भाषा होना। तो उपर्युक्त सभी इसका आंसर सही है। मानक भाषा जो है उसके ये अनिवार्य शर्तें हैं तीनों। अगला प्रश्न देखें, हिंदी में एक ध्वनि के लिए, हिंदी में एक ध्वनि के लिए एक ही संकेत है, दो संकेत हैं, तीन संकेत हैं, या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या है? एक ध्वनि के लिए एक ही संकेत है। हिंदी भाषा में एक ध्वनि के लिए एक ही संकेत है, ये इसका आंसर जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखें, हिंदी में एक वर्ण की है। अब यहाँ ध्वनि की चर्चा है तो देखते हैं, एक हिंदी में एक वर्ण की है क्या है? एक ध्वनि, दो ध्वनि, तीन ध्वनि, या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो एक वर्ण की क्या है? एक ही ध्वनि है, एक वर्ण की एक ही ध्वनि है, पहला ही इसका सही हो जाएगा। हिंदी भाषा के मौखिक व्यवहार में शब्दों के शुद्ध उच्चारण निर्भर करते हैं। हिंदी भाषा में मौखिक व्यवहार के शब्दों के शुद्ध उच्चारण निर्भर करते हैं, किस पर निर्भर करते हैं? तो इसका डायरेक्ट आंसर देख लेते हैं। डी इसका आंसर सही है। बोलने के बल पर, बोलने के स्वर पर, बोलने के अनुतान पर, और जो इसका उपर्युक्त सभी पर, ये आंसर इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखें, हिंदी को राष्ट्र संपर्क भाषा की उपाधि किसने दी? बहुत बढ़िया प्रश्न है। हिंदी को राष्ट्र संपर्क भाषा बनाने की जो उपाधि है, ये उपाधि किसने दी थी? ये आपको बताना है कि हिंदी भाषा को राष्ट्र संपर्क भाषा बनाने की उपाधि किसने दी थी। तो ये इसका जो सही आंसर है, पहला ही आंसर इसका सही है, श्रीमती इंदिरा गांधी। श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने ये जो उपाधि है ये दी थी। अगला प्रश्न देखें, केंद्रीय शिक्षा सलाहकार मंडल, केंद्रीय शिक्षा सलाहकार मंडल के द्वारा प्रस्तुत त्रिभाषा सूत्र के अनुसार अहिंदी भाषी क्षेत्र में हिंदी भाषा को बनाया गया है। जो अहिंदी भाषी क्षेत्र है, हिंदी भाषी क्षेत्र नहीं है, उनके लिए क्या बनाया गया है त्रिभाषा सूत्र में? पहला ऑप्शन है अनिवार्य बनाया गया है, या फिर ऐच्छिक बनाया गया है, या वैकल्पिक में रखा गया है, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है, पहला आंसर सही हो जाता है। अहिंदी भाषी क्षेत्रों में उसे अनिवार्य किया गया है केंद्रीय सलाहकार मंडल के द्वारा त्रिभाषा सूत्र में, तो इसे अनिवार्य किया गया है। अगला प्रश्न देखें, भाषा भाषा का गहन एवं व्यापक अध्ययन करने हेतु उपयोगी है। भाषा का गहन और व्यापक अध्ययन करना है तो इसके लिए क्या उपयोगी है? तो इसके लिए गद्य उपयोगी है। सही आंसर हो जाता है ये। भाषा द्वारा अभिव्यक्त किए जाते हैं, क्या किए जाते हैं? विचार अभिव्यक्त किए जाते हैं, या फिर कविता या संवेग या उपर्युक्त, जो कि सभी का ऑप्शन दिया हुआ है। भाषा के द्वारा अभिव्यक्त किए जाते हैं, क्या अभिव्यक्त किए जाते हैं आपको बताना है। तो भाषा के द्वारा विचारों की अभिव्यक्ति होती है, पढ़ा होगा आप लोगों ने, भाषा के द्वारा विचारों की अभिव्यक्ति होती है। अगला प्रश्न देखें, ध्वनियों के द्वारा व्यक्ति अभिव्यक्ति करता है। ध्वनियों के द्वारा व्यक्ति अभिव्यक्ति करता है, किसकी अभिव्यक्ति करता है ये पूछा है। ध्वनियों के द्वारा व्यक्ति अभिव्यक्ति करता है, किसकी अभिव्यक्ति करता है? निबंध लेखन, कविता, संवेग या उपर्युक्त सभी। तो उपर्युक्त सभी इसका आंसर सही हो जाएगा। भाषा के अंग हैं, भाषा के अंग वैसे ये चारों के चारों ही हैं, जो कि वाचन, पठन, लेखन, तो ये सभी इसका आंसर जो है सही हो जाता है, पांचों के पांचों जो कि भाषा के अंग कहे गए हैं। अगला प्रश्न देखें, भाषा सीखने का स्वाभाविक मनोविज्ञान क्रम है। भाषा सीखने का स्वाभाविक मनोवैज्ञानिक क्रम क्या है? तो यहाँ बताया गया है सुनना, बोलना, लिखना, पढ़ना। सुनना, लिखना, बोलना, पढ़ना। और एक संस्कृत में भी आता है श्रवण, श्रवण, पठन, लेखन, इस प्रकार से। तो इसका जो सही आंसर है ये सी आंसर इसका सही हो जाता है, श्रवण, बोलना, पढ़ना और लिखना, ये सही है। अगला देखें, वर्णमाला पढ़ना और वर्णमाला लिखना कौन सा कार्य पहले कराया जाता है? वर्णमाला पढ़ना और वर्णमाला लिखना कौन सा कार्य पहले पहले कराया जाता है? तो वर्णमाला पढ़ना, वर्णमाला लिखना, वर्णमाला लिखना और पढ़ना या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो जो वर्णमाला पढ़ना है ये पहले किया जाता है, मतलब इसका जो सही आंसर है ये पहला आंसर ही इसका सही हो जाता है, वर्णमाला पढ़ना ही सबसे पहले किया जाता है। अगला प्रश्न देखें, एक शिक्षक कक्षा में कविता के वाचन पाठ का आयोजन कर रहे हैं, वे किस प्रकार के भाषाई कौशल के विकास का उपाय कर रहे हैं? क्या कहा यहाँ, एक शिक्षक कक्षा में कविता के पाठन का आयोजन कर रहे हैं, तो वे किस प्रकार के भाषाई कौशल का विकास का जो कि उपाय कर रहे हैं? अभिव्यक्ति कौशल के, अर्थग्रहण या अभिव्यक्ति के अर्थग्रहण या उपर्युक्त में से कोई नहीं, तो ये अभिव्यक्ति कौशल का उपाय कर रहे हैं।
अगला प्रश्न, गहन अध्ययन गहन अध्ययन निष्ठ शिक्षण में मौन वाचन किस कक्षा से प्रारंभ किया जाना उचित होगा? मौन वाचन आप लोग समझ गए होंगे, जिन्होंने बी एड डी एड किया हुआ है मौन वाचन समझते होंगे। तो किस कक्षा से प्रारंभ करना उचित होगा मौन वाचन का? तो इसका जो सही आंसर है, ये सही आंसर हो जाता है <clears throat> बी आंसर, कक्षा पांचवी से। चलें अगला प्रश्न देखें। शिक्षक की क्रिया से संबंधित है, यहाँ शिक्षक की क्रिया से संबंधित है पूछा है, मतलब शिक्षक क्या करता है? तो सीधा सीधा है, शिक्षक आदर्श वाचन करता है, उसके बाद में जो छात्र हैं वो अनुकरण वाचन करते हैं या फिर उसके बाद में मौन वाचन होता है। तो ये आंसर इसका जो है ये सही आंसर है। अगला प्रश्न देखें, अशुद्ध उच्चारण का कारण हो सकता है। अशुद्ध उच्चारण का कारण क्या हो सकता है? तो क्रोध में बोलना, भयभीत होकर बोलना, शब्दों को चबा चबा कर बोलना, ये ही इसका सही आंसर है। डी आंसर इसका सही है, अशुद्ध उच्चारण का जो कि कारण यही हो सकता है। अगला प्रश्न देखें, उच्चारण के दोष का कारण नहीं है। उच्चारण के दोष का कारण नहीं है प्रयत्न लाघव, आदत, भाषा की संरचना, ध्वनि अवयवों में दोष। तो उच्चारण के दोष का कारण नहीं है, उच्चारण के दोष का कारण क्या नहीं है? तो भाषा की संरचना जो है ये उच्चारण के दोष का कारण नहीं है और ये सारे के सारे जो हैं दोष का कारण है। अगला, सस्वर वाचन बड़ा लाभप्रद है क्योंकि इससे समय व्यतीत करने में सुविधा रहती है, उच्चारण में शुद्धता आती है, छात्र प्रतियोगिता करना सीखते सीखता है, या उपर्युक्त सभी। तो जो सस्वर वाचन है उपर्युक्त सभी जो इसका है आंसर ये सही हो जाता है। अगला देखें, राष्ट्रीय अध्यापक परिषद, बहुत बढ़िया प्रश्न है। राष्ट्रीय अध्यापक परिषद ने शिक्षण के लिए आवश्यक कितनी दक्षताओं का जिक्र किया है? राष्ट्रीय अध्यापक परिषद ने शिक्षण के लिए आवश्यक कितनी दक्षताओं का क्या किया है, जिक्र किया है? तो आपको बताना है, ऑप्शन दिए हुए हैं आठ, बारह, दस या चौदह। तो इसका सही आंसर क्या है? सी आंसर इसका सही आंसर है, जो कि दस दक्षताओं का जिक्र किया है। वाचन शिक्षण की विधियां हैं। वाचन शिक्षण, अब यहाँ पर वाचन शिक्षण की विधियों के बारे में पूछा है, संश्ले जो कि संश्लेषात्मक संश्लेषात्मक या विश्लेषणात्मक पूछा है, या आ और बा दोनों। तो इस प्रकार से आपको इसका सही आंसर बताना है, क्या होगा इसका सही आंसर? तो इसका डी <coughs> फिर से एक बार प्रश्न देख लें, वाचन शिक्षण के बारे में पूछा है, वाचन शिक्षण की विधियाँ, तो इसका डी आंसर जो है वो सही है। वाचन शिक्षण की विधियाँ इनमें से कोई नहीं है, न संश्लेषण न विश्लेषण न इनमें से, जो कि ये दोनों भी नहीं है, तो ये आंसर इसका सही हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। वाचन सिखाने की सबसे प्राचीन पद्धति है, वाचन सिखाने की सबसे प्राचीन पद्धति कौन सी है? तो वाचन सिखाने की जो सबसे प्राचीन पद्धति है ये अक्षर ज्ञान पद्धति है वाचन सिखाने की पद्धति में। अगला प्रश्न, वाचन सिखाने की उत्तमोत्तम पद्धति कौन सी है? ये भी आपका प्रश्न बन सकता है कि सबसे सबसे उत्तम पद्धति कौन सी है, तो इसका आंसर बताना है सबसे उत्तम पद्धति के बारे में। तो वर्तनी सुधार, लेख सुधार या कार्य प्रगति में समन्वय या उपरोक्त सभी। तो इसका जो आंसर सी आंसर इसका सही है, कार्य प्रगति में समन्वय। बालकों के शब्दकोश होना चाहिए, बालकों के शब्दकोश होना चाहिए, कैसे होना चाहिए? चित्रात्मक, भाषात्मक, कार्यात्मक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है ये हो जाता है चित्रात्मक। बालकों का शब्दकोश कैसा होना चाहिए? चित्रात्मक होना चाहिए, जिससे वो चित्र को देखकर और शब्दों का ज्ञान कर सकें। मित्रों यहाँ पर अपन ने कुछ प्रश्न किए, इसके अलावा जो अगला वीडियो रहेगा उसमें इसी प्रकार के और भी प्रश्न हल करने की कोशिश करेंगे। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे जो भी अगला वीडियो आए या फिर मैं और क्वेश्चंस डालूँ, PDF में डालूँ या कहीं से भी प्राप्त होते हैं तो वो आप सभी को लाने की कोशिश करूँ। आप लोग इसी प्रकार से हमारे इस चैनल से जुड़े रहें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।